नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं news4Nation. Bihar के कृषि मंत्री ने इस्तीफा दे दिया। आखिर उनसे इस्तीफा लिया गया है या उन्होंने खुद इस्तीफा दिया है? इस वीडियो में हम विस्तार से आपको बताएंगे आखिर अंदर की स्क्रिप्ट है क्या। हम आपको बताएंगे कैसे Tejashwi Yadav ने निशाना लगाया और नीतीश कुमार ने तीर जो है वो चला दिया। Bihar के कृषि मंत्री Sudhakar सिंह ने नीतीश कुमार को इस्तीफा दे दिया है बतौर कृषि मंत्री। इस बीच इस, उनके इस्तीफा देने के बाद जगदानंद सिंह मीडिया के सामने आते हैं और वो बताते हैं आखिर क्यों उनके बेटे Sudhakar सिंह ने इस्तीफा दिया है। दरअसल जगदानंद सिंह कहते हैं कि Sudhakar सिंह ने उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को इस्तीफा दे दिया है और फिलहाल उन्होंने ये भी बताया आगे कि Sudhakar सिंह जो है वो किसानों के हित में उन्होंने इस्तीफा दिया है। अतीत में देश के किसानों ने बाजार समिति यानी कि मंडी के लिए एक आंदोलन किया था। Bihar में बाजार समिति से संबंधित कानून 2006 में समाप्त हो गया। Sudhakar सिंह यही मांग कर रहे थे कि Bihar में मंडी कानून को फिर से लागू किया जाए ताकि किसानों को सीधा लाभ हो सके। केवल मंडी कानून को लागू करने की आवश्यकता को बढ़ाने से मदद नहीं मिल सकी, कभी-कभी इसे बलिदान की आवश्यकता होती है। वहीं अगर सूत्रों की माने तो Sudhakar सिंह दो दिन से patna में नहीं है। शुक्रवार को उन्होंने कृषि विभाग में अधिकारियों के साथ बैठक की थी। बैठक करने के बाद Sudhakar सिंह अपने विधानसभा क्षेत्र कैमूर जिले के रामगढ़ के लिए निकल गए। तब से वे patna नहीं आए हैं और हमारी फ़ोन पे जब उनसे बातचीत हुई थी तो उन्होंने उन्होंने साफ किया है कि वो अब दशहरे के बाद ही patna आएंगे। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार Sudhakar सिंह ने अपना इस्तीफा दिया नहीं है, बल्कि इस्तीफा उनसे जो है वो लिया गया है। अगर Sudhakar सिंह को इस्तीफा देना होता तो वो खुद आकर देते या इस्तीफा देकर ही patna से कैमूर के लिए निकलते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। सूत्रों की माने तो Tejashwi Yadav ने Sudhakar सिंह को फ़ोन किया था। जिस वक्त Tejashwi Yadav ने Sudhakar सिंह को फ़ोन किया था उस वक्त कृषि मंत्री अपने क्षेत्र के लोगों से मिल रहे थे। तब Sudhakar सिंह वहां से हटकर बात की। बताया जा रहा है कि Tejashwi Yadav का फ़ोन कटते ही Sudhakar सिंह का तेवर बदल गया। उसके बाद उन्होंने किसी से कोई खास बात नहीं की। बताया जा रहा है कि रविवार को अपना इस्तीफा अपने खास व्यक्ति के हाथों भिजवा दिया। बताया जा रहा है कि Sudhakar सिंह के खास व्यक्ति ने कैमूर से patna आकर उनके पिता और आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह को एक लिफाफा दिया। वही लिफाफा लेकर जगदानंद सिंह Tejashwi Yadav के आवास पर पहुंचे और उन्हें सौंपा। इसके बाद जगदानंद सिंह ने मीडिया बुलाकर इस्तीफे की घोषणा की। अब सवाल उठता है कि Tejashwi Yadav ने क्यों इस्तीफा लिया, जबकि Bihar सरकार के मुखिया तो नीतीश कुमार हैं। दरअसल Sudhakar सिंह ने जब खुद को चोरों का सरदार बताया था, उसके दो दिन बाद कैबिनेट की बैठक हुई थी। बैठक के दौरान नीतीश कुमार और Sudhakar सिंह में एक तरह से कह सकते हैं कि बकझक हुई थी।
अगले दिन पत्रकारों ने मुख्यमंत्री से पूछा तो उन्होंने कहा, ऐसी कोई बात नहीं, हम तो केवल उनके बयान के बारे में पूछ रहे थे। बाद में उन्होंने Tejashwi की ओर इशारा करते हुए कहा, आगे इन्हीं को फैसला लेना है। यानी नीतीश कुमार ने उस दिन आगे का फैसला लेने के लिए Tejashwi को अधिकार दे दिया था और वक्त आया तो Tejashwi ने अपने अधिकार का इस्तेमाल करते हुए फ़ोन कर Sudhakar सिंह से इस्तीफा मांग लिया। अंदर खाने से जो खबर मिल रही है उसके हिसाब से एक बात तो साफ है कि समझौते के तहत Sudhakar सिंह से इस्तीफा लिया गया है। दो दिन पहले जगदानंद सिंह ने जो बयान 2023 में Tejashwi बनेंगे सीएम दिया था, शायद उसमें Sudhakar रोड़ा बन सकते थे। यही कारण है कि Tejashwi Yadav अपने सपने को पूरा करने के लिए फूंक फूंक कर कदम रख रहे हैं और उसी का नतीजा है Sudhakar सिंह का इस्तीफा। चर्चा तो यह भी है कि नीतीश कुमार कई दफ़ा Tejashwi और Lalu यादव को कह चुके हैं थे कि Sudhakar सिंह को कैबिनेट से हटा देना चाहिए। हो जो भी, चर्चाएं तो कई हैं, लेकिन एक बात तो तय है कि Sudhakar सिंह ने अपनी मर्जी से इस्तीफा नहीं दिया है, Sudhakar सिंह से इस्तीफा लिया गया है और इस्तीफा जो है वो Tejashwi Yadav ने खुद फ़ोन कर उनसे मांगा है। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए news4Nation.